ये जो फिल्मों में आप देखते हैं कि कार ब्लास्ट होती हैं, जलती हैं, चेजिंग होती है, वो कैसे होती है, इसको देखने के लिए इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा। ये एक स्टूडियो में, Join Films के स्टूडियो में शूट हो रहा है ये शॉट।
Join Films में और भी बहुत सारे वीडियो अवेलेबल हैं जिनसे कि आपको प्रॉपर प्रोफेशनल गाइडेंस मिलेगी। भले ही आप एक्टर बनना चाहते हो, राइटर बनना चाहते हो, फिल्म मेकर बनना चाहते हो, सिंगर बनना चाहते हो, आपको हर तरह के इस पर वीडियो मिलेंगे। भले वो फेक ऑडिशंस पे हो कि ऑडिशन कैसे देने चाहिए, इस पर भी डिटेल वीडियो अवेलेबल है।
Hello friends, welcome to on location video. ये तैयारी की जा रही है एक चेजिंग सीक्वेंस की, कार के ब्लास्ट की। आपने बहुत सारी फिल्मों में इस तरह के शॉट्स देखे हैं और बहुत ही ग्रैंडर दिखता है, बहुत ही ड्रामा बिल्टअप होता है जब हम देखते हैं कि लाइन से बहुत सारी कार आ रही हैं और उसमें ब्लास्ट हो रहा है, चेजिंग हो रही है, उसकी तैयारी चल रही है। लेकिन जो पर्दे पे आपको इस तरह का दिखता है वो एक्चुअली शूट किया जाता है स्टूडियो में, और सबसे बड़ी बात है उसमें एक्चुअल कार नहीं होती है। ये जो हर कार के मिनीचर मिलते हैं उनसे तैयार किया जाता है और ये बहुत ही ट्रिकी क्रिएटिव काम है। ये पूरी उस तरह का एक ग्राउंड तैयार किया जा रहा है, रोड तैयार की जा रही है और उसको समझा जा रहा है कि उसमें कैसे कार आगे जाएगी और कैसे दिखेगी। ये बहुत ही क्रिएटिव जॉब है। ये आज आपका जो वीडियो आपको मिल रहा है देखने को, ये अपने आप में बहुत अनोखा है। इस तरह का वीडियो, इस तरह की इंटरेस्टिंग चीज़ आपको कभी भी देखने को नहीं मिलती है। ये इंसाइट है फिल्म इंडस्ट्री का और ये सभी क्रिएटिव फिल्म मेकर्स को देखना चाहिए, राइटर्स को, डायरेक्टर्स को देखना चाहिए कि किस तरह से आप इस तरह के शॉट डिज़ाइन कर सकते हैं। क्योंकि ओरिजिनली अगर आप इस तरह की कार्स के साथ ब्लास्ट करेंगे या चेजिंग करेंगे तो एक्सीडेंट का डर होता है, नुकसान का डर होता है, लेकिन ऐसा करना रिस्की नहीं होता है और पर्दे पे बहुत अच्छा भी लगता है। तो यहाँ पर भी डायरेक्टर उनकी पोजीशन देख रहे हैं, मार्किंग देख रहे हैं, जैसे कि किसी ऑब्जेक्ट की एक्टर की देखी जाती है।
वो झोल हो गया ना और निकल जाती है।
अलग अलग एंगल से, अलग अलग शॉट के ज़रिए बहुत ही क्रिएटिव शॉट डिज़ाइन किए जाते हैं, छोटे छोटे शॉट डिज़ाइन किए जाते हैं,
लाइट जला लो उसकी, जलाओ इसकी लाइट जलाओ।
उनको फिर एडिटिंग में मिक्स कर दिया जाता है। अभी है कि वो जो कार है, वो जो उड़ने का शॉट आपने देखा है, ब्लास्ट होने का शॉट देखा है, उस तरह का शॉट डिज़ाइन किया जा रहा है और ये पूरी तरह से क्रिएट किया हुआ शॉट है। अगर आप कैमरे की मॉनिटर स्क्रीन में देख रहे होंगे तो आपको धागा दिख रहा होगा, धागा बाद में हटा दिया जाएगा पोस्ट में।
आप लोग प्रैक्टिकली फिल्म मेकिंग को समझ पाएँ, सीख पाएँ, फिल्म इंडस्ट्री को इंटरनली समझ पाएँ, उसके लिए इस तरह के वीडियोस हम लोग लाते रहते हैं। तो अगर आप चैनल से पहली बार जुड़ें तो सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा।
पीछे वाली गाड़ी मतलब जो एकदम पीछे वाली वाइट वाली वो नहीं लेंगे।
हाँ, अभी शॉट लेके दिखा मेरे को, चलो
रोल करो,
धागा बीच में लेंगे तो
नहीं, मैं खाली शॉट देख रहा हूँ सर।
देख देख रहे हो।
रेडी? हाँ, रोल, एक्शन में जाना है सर। हाँ, रोल, action,
rolling,
एक ही टाइम पर उस पर थोड़ा डस्ट भी डाला गया, उसको उछाला भी गया और ये टाइमिंग के साथ किया जाता है जो कि आपको स्क्रीन पर बाद में बहुत अच्छा लगता है।
एक्शन,
अभी आपको ज़रूर लग रहा होगा कि ये तो खिलौने जैसी कार दिख रही है, लेकिन स्क्रीन पर बाद में ये बिल्कुल ओरिजिनल नज़र आएंगी।
continue, rolling rolling
बस।
rolling
ready?
rolling sir, rolling.
हाँ, रोल कर, Action.
बाद में उसमें फ्लेम लगा दिया जाएगा तो ऐसा लगेगा कि आग लगी है। अब ये सारी गाड़ियों को एक टेप से जोड़ा जा रहा है। आपने देखा होगा बहुत सारे ऐसे सीक्वेंस होते हैं फिल्म्स में, एस्टेब्लिशमेंट वाले जो शॉट्स होते हैं उसमें लाइन से बहुत सारी गाड़ियां आ रही होती हैं। तो वो शॉट कैसे डिज़ाइन होता है ये यहाँ पर स्टूडियो के अंदर, Join Films के स्टूडियो के अंदर डिज़ाइन किया जा रहा है। सारी गाड़ियों को टेप से जोड़ दिया गया है और उसको एक धागे से या तार से जोड़ दिया जाता है और फिर एक छोटा सा शॉट लिया जाता है जिसको बाद में हाई स्पीड में आपको दिखाया जाता है। तो ऐसा लगता है कि बहुत सारी गाड़ियाँ एक साथ चल रही हैं। नॉर्मली देखा जाए तो रोड पर ये करना तकरीबन इम्पॉसिबल है कि सारी गाड़ियाँ एक साथ एक लाइन में चलें और उसको उसी टाइम पे आप शूट भी कर लें अलग अलग एंगल से, पॉसिबल ही नहीं है। तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो आप लाइवली नहीं कर सकते हैं, उनको क्रिएटिवली इस तरह से किया जाता है। अगर आपको वाकई इन लोगों की मेहनत अच्छी लग रही है, क्रिएटिव जॉब लग रहा है, तो इस वीडियो को लाइक करें और शेयर ज़रूर करें। ये तैयार हो गई पूरी गाड़ियों की लाइन। इसमें जो टेप बीच में नज़र आ रही है इसको पोस्ट में बाद में हटा दिया जाएगा।
यहाँ रखो, भाई उठाओ जरा,
दूसरा भी पकड़
यहाँ लो, वो गाड़ी पीछे,
ये पूरी गाड़ी की चेन तैयार हो गई। अब जब इसको शूट करके पोस्ट में एडिट करके डाला जाएगा तो ऐसा लगेगा कि बहुत सारी गाड़ियां एक साथ रोड पर चलकर आ रही हैं।
बस आप करो, फोकस में वेरी गुड। फॉलो कर लोगे ना?
फोकस में
आपने टॉप एंगल से कई बार देखा होगा इस तरह से। देखो धागे से उस गाड़ी को बांध दिए गए, ये एक शॉट बन गया। अब जो गाड़ियों पर डस्ट आई है उसको हटा के फिर अलग से अब दूसरे शॉट्स लिए जा रहे हैं।
और नीचे करो और मैं जरा काम करता हूँ।
फिल्म मेकिंग पूरी तरह से क्रिएटिव और एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें आपको क्या दिखाना है उस पर ध्यान दिया जाता है कि बाद में स्क्रीन पर एक्चुअल रिजल्ट क्या आएगा।
फील्ड में है तीनों, दो है ये अभी मिली।
ये कट रही है। हाँ दो है। हाँ।
हाँ
हाँ
चलो
सभी गाड़ियों को अलग अलग मार्क पर रख दिया गया है ताकि फ्रेम में जैसा शॉट डायरेक्टर चाहते हैं वैसा मिले।
एक और छोटी वाली।
वो कटेगी सर, उस साइड चलेगा।
हाँ कटने दे, एज कट रहा है ना। हाँ उसको ब्लॉक होने दे।
चलिए।
ठीक है रे, देख सकना। हाँ रेडी मोड रेडी टेक रे रोल एक और ले इमीडिएटली
वो प्रॉपर नहीं हो पाया, मार्किंग में गलती हो गई, इसलिए उस शॉट को दोबारा लिया जाएगा। जैसे एक्टर के साथ शॉट लिए जाते हैं उसी तरह से ऑब्जेक्ट के साथ भी।
ठीक है इमीडिएटली। इसका टायर चला गया।
उसकी डिक्की खुल गई भाई।
गाड़ी के बंद करो, जल्दी जल्दी देख देख रेडी। बड़े लकड़ी सीधी करो और लकड़ी को बराबर
जिस तरह से चेन में गाड़ियों को दिखाया गया था उसी तरह से अब एक साथ सारी गाड़ियों को दिखाया जा रहा है।
गाड़ी ग्राउंड पकड़,
तो आप देखिए नीचे एक लकड़ी का टुकड़ा लगाया
रहने देना, लगा है तो मामा।
गाड़ी को ऐसे सेंटर करना।
गया है जिस पे सारी कार को प्लेस किया जा रहा है, लगाया जा रहा है और उसके बाद उनको एक साथ खींचा जाएगा तो ऐसा लगेगा कि एक साथ एक ही लाइन में गाड़ियां आ रही हैं।
हाँ गाड़ी वहाँ लकड़ी को वहाँ ले लो और अरे तुम्हारी तरफ लो सुफियान,
सिनेमेटिकली ये बहुत अच्छा लगता है देखने में, लेकिन उसको क्रिएट किया जाता है और कैसे किया जाता है ये शायद आप लोग पहली बार देख रहे होंगे।
लेना भाई और ले लो। गाड़ी सही
Join Films का ये जो प्रयास है, ये जो एक कोशिश है, ये आपको कैसी लगती है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और इन लोगों की मेहनत के बारे में ज़रूर लिखिएगा जो भी आपको लगता है। जो धूप बत्ती हम लोग पूजा में यूज़ करते हैं उसको अंदर रखा जा रहा है ताकि वो एक धुआं दिखना शुरू हो गाड़ी में,
खुल रहा है।
दरवाजे खुले।
हाँ खुल रहा है।
और उसको पोस्ट में एडिटिंग में मैच कर दिया जाएगा तो ऐसा लगेगा कि हाँ वाकई आग लगी। अब देखिए ये गाड़ी यहाँ पे रखी है जिसमें से धुआं निकल रहा है, पीछे ग्रीन कर्टेन है, ग्रीन कर्टेन को बाद में मर्ज कर दिया जाएगा बैकग्राउंड के साथ।
एक करूँ।
एक एक चीज़ को बहुत सोच कर क्रिएट किया जाता है ताकि आपको एंटरटेनमेंट मिले, आपको देखने में अच्छा लगे।
ओह,
आप अगर कैमरे की स्क्रीन पर देख रहे होंगे तो आपको एक्चुअल शॉट नज़र आ रहा होगा हाई स्पीड में।
शॉट अलग अलग फटाफट लेना, वो आग लगाऊंगा ना, बार बार नहीं लेना।
अब ये कार ब्लास्ट का सीन है, तो ब्लास्ट कैसे की जाती है ये आपको अब देखने को बड़ा इंटरेस्टिंग वे में मिलेगा।
गीला करके, एकदम गीला करके खाली टपक।
ये देखिए, सब गाड़ियों में आग लगा दी गई है।
हाँ, रेडी, रोल, हट जा बेटा, हट।
एक गाड़ी पे फेंकना पड़ेगा ना, एक गाड़ी दूसरी गाड़ी।
ऑन किया था तूने, अभी बुझ गया होगा।
तो यहाँ पर एक मिनीचर है, एक टॉय है, तो ये नुकसान बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं है। ओरिजिनली आप इतनी गाड़ियों को आग नहीं लगा सकते हैं, पॉसिबल ही नहीं है। I hope कि आपको ये वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। इसको शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि इंडस्ट्री की मेहनत सब लोगों को हम दिखा पाएँ। और इसके साथ साथ ऑन लोकेशन वीडियो और भी अवेलेबल हैं, उनको भी देखिएगा, उनसे भी सीखिएगा।
फटफट।
वो भी
रेडी, हाँ, take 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 take.
तो इस तरह से आप जितने भी चेजिंग के, ब्लास्ट के सीन देखते हैं, कार एक्सीडेंट के सीन देखते हैं, उनको इस तरह से शूट किया जाता है।
करना, पानी
Thank you.
बुझा दो, पानी मारो बेटा, पानी मार,
नहीं, पानी मत मार, कपड़ा गीला हो जाएगा, गीला है। नहीं, पानी मारेगा तो ये सब पाउडर गीला हो जाएगा।
बस हो गया, चलो।
I will join films someday. मन में है विश्वास, पूरा है विश्वास, हम करेंगे Join Films एक दिन।